हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सामाजिक थर्टी फाइव क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट। सारे प्रैक्टिस सेट अपलोड किए हैं, आप उनको देखिए प्लेलिस्ट में जाके प्रीवियस ईयर्स के तरह से पेपर आए हैं, गत वर्षों सामाजिक पूछे गए हैं, तो आप देखिए, वो आइडिया हो। थर्टी फाइव की बता दूं, थर्टी फाइव क्वेश्चन हैं क्लास सिक्स, सेवेंथ और एट्थ की हिस्ट्री, ज्योग्राफी और सिविक्स की जो मैटर है, जो सिलेबस है, जो पाठ्यक्रम है, उसी में से आएगा। तो चलिए हम सामाजिक अध्ययन के थर्टी फाइव क्वेश्चंस, ये जो क्वेश्चन आएंगे टेट वाले सेक्शन में आएंगे। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है एक सौ बीस माह की कपास की खेती के साक्ष्य। साक्ष्य माने कहते हैं सबूत। साक्ष्य को क्या कहते हैं स्टूडेंट? सबूत, ठीक है, मिलते हैं। तो कपास की खेती होती थी, इसके साक्ष्य मिलते हैं, तो इसके साक्ष्य मिलते हैं मेहरगढ़ में। ये है कपास की साक्ष्य, साक्ष्य मेहरगढ़ में। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा। आर्यों के सबसे प्रिय देवता थे, आर्यों के देवता जाते थे। आर्यों का, आर्यों की मान्यता थी कि देवता इंद्र को युद्ध में विजय दिलाते हैं। तो ऑप्शन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन है एक सौ अट्ठाईसवां। एक सौ अट्ठाईसवां साहित्य में सोलह महा का उल्लेख है। तो बौद्ध पुस्तक में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। पुस्तक बौद्ध पुस्तक और उस पुस्तक का नाम है अंगुत्तर निकाय। ऑप्शन थ्री का राइट आंसर होगा। अब इसको आगे बढ़ने से पहले हम थोड़ा बताते हैं कि ये सोलह महाजनपद जो महाजनपद हैं वो ये बौद्ध पुस्तक अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। प्रकार के राज्य थे, में दो प्रकार के राज्य थे। पहला था रिपब्लिक तंत्र, और दूसरा था मोनार्की यानी राजतंत्र। अब गणतंत्र क्या होता है? राज्यों का शासन राजा द्वारा ना होकर गण अथवा संघ द्वारा होता है। ऐसे राज्यों का शासन होगा तो राजा द्वारा नहीं होगा, गण और जन अथवा संघ द्वारा होगा। और राजतंत्र क्या होता है? इसमें राज्य का अध्यक्ष होगा वो राजा होता है। इसमें राज्य का शासन करेगा वो राजा करेगा, राज्य का जो मुखिया होगा वो राजा होगा, उसको कहते हैं हम राजतंत्र। अब जो सोलह जो महाजनपद हैं, इसमें जो चौदह हैं, उन चौदह में था राजतंत्र, मोनार्की। अब वो चौदह महाजनपद कौन से हैं सुनिए। पहला है अंग, दूसरा मगध, तीसरा काशी, कौशल, वत्स, चेदी, कुरु, पांचाल, सूरसेन, मत्स्य, अवंती, अश्मक, गांधार और कंबोज। इन चौदह जो महाजनपद है जो मैंने अभी बोला, उनमें राजतंत्र था और जो दो थे उनमें लोकतंत्र। अब वो दो कौन से थे? वो थे वज्जी और मल्ल। अब आगे बढ़ते हैं कि अशोक ने अपने संदेशों को किस भाषा में लिखवाया था। अशोक ने उस समय की जो आम बोलचाल की भाषा थी वो थी प्राकृत भाषा। तो उन्होंने अपने संदेशों को, बौद्ध धर्म का जो प्रचार किया वो प्राकृत भाषा में संदेशों को लिखवाया। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर है। अब आगे देखते हैं एक सौ तीसवां क्वेश्चन। एक सौ तीस में क्वेश्चन है कि शक संवत किसने चलाया? शक संवत किसने चलाया? शक संवत चलाया था ऑप्शन वन है मिनांडर ने, ऑप्शन टू है रुद्र दामन ने, ऑप्शन प्रथम ने, ऑप्शन कनिष्क तीन है। तो हम जानते हैं ये शक संवत चलाया था कनिष्क प्रथम ने। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर है कि कनिष्क प्रथम कुषाण शासक कनिष्क प्रथम सर्वाधिक विख्यात शासक हुआ। वह इतिहास में दो कारणों से प्रसिद्ध हुआ। पहला, उसने अठहत्तर ईस्वी में एक संवत चलाया जो कि शक संवत कहा जाता है, और दूसरा, उसने बौद्ध धर्म को अपनाकर कश्मीर में चौथी बौद्ध संगीति का भी आयोजन किया था। कौन सी बौद्ध संगीति? चौथी, एक बड़ा धार्मिक बौद्ध सम्मेलन, वो भी था चौथा कश्मीर में। तो इन दो कारणों की वजह से कनिष्क प्रथम फेमस है। अगला क्वेश्चन है एक सौ इकतीसवां कि तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ? तराइन के दो प्रथम युद्ध हुए हैं। पहला हुआ है ग्यारह में, दूसरा हुआ ग्यारह सौ।
ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी हारा था, पृथ्वीराज चौहान विजयी हुए। ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गौरी जीता था, पृथ्वी हारे। यहाँ पर पूछा गया है तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ, तो ग्यारह सौ में हुआ, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ बत्तीसवां कि चौगान खेलते समय किस किसकी मृत्यु हो गई थी? चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बाजार नियंत्रण, मैं अभी ऊपर एक, एक आपको बता रहा हूँ कि चौगान खेलते समय जिनकी मृत्यु हुई थी वो कुतुब है। कुतुबुद्दीन ऐबक लाख बख्श के नाम से भी जाने जाते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है, आपको बता रहा हूँ कि लाख बख्श पूछा जाएगा कि लाख बख्श किसको कहा जाता है, तो, तो लाखों का दान करने वाला हो, दानप्रिय हो, लाख बख्श को लाख बख्श की संज्ञा किसको कहा जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है। ये पूछा जा सकता है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। बाजार नियंत्रण प्रथा लागू की थी। बाजार नियंत्रण प्रथा है, प्रथा का मतलब मैं वो लागू किया था अलाउद्दीन खिलजी ने, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा कि उसने क्या किया था कि कम वेतन में सैनिकों का खर्च चलाने के लिए बाजार को कंट्रोल किया। तो अगला क्वेश्चन है एक सौ चौंतीसवां, निम्नलिखित में से गलत कथन को बताना है जो गलत हो। तुजके बाबरी, ये जो है बाबर ने है, ये है अकबरनामा जहांगीर, ये जो है गलत है। और हुमायूं नामा जो है गुलबदन बेगम का, ये पद्मावत मोहम्मद मलिक जायसी ने लिखा, ये भी सही है, सही है। लेकिन ऑप्शन टू जो है अकबरनामा है, ये जो संबंध है वो गलत है, तो यही जो है ऑप्शन सही होगा। अकबरनामा फिर किसने लिखा है? ये अकबर जो नामा लिखा है वो लिखा है अबुल फजल ने, फजल है ये पर। अब मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर लेंगे हम 135। 135 में ये है कि भारत में व्यापारिक यूरोपीय व्यापारी यूरोपीय व्यापारी आए तो सबसे पहले कौन से आए? तो सबसे पहले हम जानते हैं इटाली आए, ठीक। उसके बाद आए थे डच, डच के बाद आए अंग्रेज, और अंग्रेज के बाद आए फ्रांसीसी। ये क्रम देखिए किसमें, 135 का जो क्रम है वो है चौथा में बी पुर्तगाली है, फिर ए डच है, और डी फिर अंग्रेज है, और फिर सी जो है फ्रांसीसी है। तो ऑप्शन फोर आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम मैसूर युद्ध कब हुआ? प्रथम मैसूर युद्ध यानी मैसूर युद्ध चार हुए हैं। प्रथम मैसूर युद्ध हुआ सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी उनहत्तर ईस्वी। तो मैं प्रथम मैसूर कब युद्ध हुआ? तो सत्रह सौ सड़सठ में हुआ, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, दस मई अठारह सौ सत्तावन की जो आज़ादी की प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, आज़ादी की पहली लड़ाई थी, उसमें से सैन्य विद्रोह कहाँ प्रारंभ हुआ? तो सैन्य विद्रोह मेरठ में हुआ था, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा कि नौ मई की घटना के अनुसार नब्बे से पचानवे सिपाहियों ने कारतूस हाथ हाथ से लगाने के लिए मना किया और उन्होंने ये है वहाँ पर विद्रोह शुरू किया। अगला क्वेश्चन है एक सौ अड़तीसवां कि सबसे पहले सर्वप्रथम पूर्ण साक्षर, पूर्ण पढ़ा लिखा कौन सा राज्य बना? सबसे पहले पूर्ण साक्षर जो राज्य बना वो केरल बना। ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। जानते हैं कि केरल की जो लिटरेसी है, जो साक्षरता दर है, वो हंड्रेड परसेंट है। संपत्ति के अधिकार को किस संशोधन संशोधन के द्वारा हटा दिया गया? पहले ये संपत्ति था, लेकिन चवालीस में संशोधन के द्वारा इसको हटा दिया गया, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ चालीसवां कि संविधान के मूल कर्तव्य को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया? तो संविधान में मूल कर्तव्य हैं, उनको एक समिति बनाई गई थी, तो किसकी समिति के प्रशंसा अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया है? तो वो जो समिति है वो स्वर्ण सिंह समिति है, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। इसकी समिति पर शामिल किया गया। अब एक सौ इकतालीसवां क्वेश्चन, भारत कब गणतंत्र बना? तो भारत जो है गणतंत्र कब बना? ये बना, हम जानते हैं कि का जो ऑप्शन है वो उन्नीस सौ उनचास वाला ऑप्शन आप देखिए, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का जो गणतंत्र है वो तैयार हो गया, ठीक है। इसलिए हम जो है संविधान दिवस भी मनाते हैं 26 नवंबर को। अब जो 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? 26 जनवरी 1950 को हमारा गणतंत्र है वो लागू हुआ था। बन के तैयार कब हुआ? वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। अब जो मौलिक अधिकार हैं हमारे नागरिकों के, उनका जो है संरक्षक कौन है, उनका गार्जियन कौन है? जाहिर सी बात है न्यायपालिका होगी। कौन इसका राइट आंसर है। कभी कभी ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है कोर्ट में, तो वो उच्चतम न्यायालय है।
आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन लेंगे एक सौ तैंतालीसवां कि लोकसभा और राज्यपाल इनकी जो है संयुक्त जो है कंबाइंड जो है बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? अगर बैठक लेगा तो इसमें अध्यक्ष की भूमिका में कौन रहेगा? तो वो रहेंगे लोकसभा अध्यक्ष। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। ये ऐसे भी पूछ लेते हैं कि लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा, तब भी अध्यक्ष करेगा। ये क्वेश्चन है कि उच्चतम न्यायालय, उच्चतम न्यायालय का मतलब है सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं, जो जज हैं, उनकी सेवानिवृत्ति, रिटायरमेंट, ग्रहण आयु कितने वर्ष पर ये रिटायर होते हैं, कितने वर्ष तक वो अपनी सेवा देते हैं, तो पैंसठ वर्ष वह उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की सेवा निवृत्ति ग्रहण आयु होती है। ठीक है, अगर यही क्वेश्चन पूछा जाता उच्च न्यायालय के तो सिक्सटी टू ईयर्स होता, राइट। आगे देखते हैं मिसाइल मैन के नाम से कौन प्रसिद्ध है। ये तो हम जानते ही हैं कि the missile man of India eighth class में है इंग्लिश। तो मिसाइल मैन के नाम से प्रसिद्ध है वो है A P J Abdul Kalam, Abul Pakir Jainul Abul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam इनका फुल नेम है। तो इनको कहते क्यों है मिसाइल मैन? क्योंकि देश में बैलिस्टिक मिसाइल और टेक्नोलॉजी को सक्सेसफुली इंडिपेंडेंट बनाने के बाद, यानी देश को बैलिस्टिक मिसाइल दी, टेक्नोलॉजी दी और अपनों को, अपने देश को इन्होंने सफलतापूर्वक इंडिपेंडेंट बनाने के बाद एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। देश में जो मिसाइल पहली बार डेवलप हुई वो सिर्फ अब्दुल कलाम की देखरेख में ही हुई, इसलिए इनको कि मिसाइल मैन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई? पहले हम प्रथम विश्व युद्ध देखें, 1914 में शुरुआत हुई और 1918 तक चला। दूसरा विश्व, द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से तक चला। तो इसमें कह रहे हैं द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई? द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत उन्नीस सौ उनतालीस में हुई, तो ऑप्शन टू राइट आंसर है। एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया। ध्यान से सुनिए, एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया था और तीन सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को पोलैंड की सीमाओं पर अपनी गारंटी का सम्मान करते हुए ग्रेट ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा की। ठीक, आगे देखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई। संयुक्त राष्ट्र संघ हम कहते हैं U N O, United Nation Organisation की स्थापना हुई थी कि शांति स्थापित करने के लिए आपस में आगे ना हो, तीसरा युद्ध विश्व युद्ध ना हो, संसार में शांति और सुरक्षा बनी रहे। और इसके लिए सैन फ्रांसिस्को अमेरिका के अमेरिका के एक शहर सैन फ्रांसिस्को में आपस में विचार विमर्श किया गया कि एक संगठन बनाया जाए जो कि शांति और सुरक्षा बनाए रखे। तो इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ को। तो ऑप्शन वन राइट आंसर। आगे क्वेश्चन देखते हैं एक सौ अड़तालीस में किस अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा पर गए? कौन सा अंतरिक्ष यान था जिससे अंतरिक्ष जो यात्री थे वो चंद्रमा पर पहुंचे? तो वो था अपोलो सेकंड, ऑप्शन टू। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है जीएमटी ग्रीनविच तो कहते हैं इसका क्या तात्पर्य है? तो इसका तात्पर्य जो है ग्रीनविच मीन टाइम है। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। तो ग्रीनविच मीन टाइम क्या है? तो सभी देशांतर रेखाएं हैं उनकी लंबाई समान बराबर होती है। सभी देशांतर रेखाएं हैं उनकी लंबाई जो है समान बराबर होती है। अतः देशांतर रेखाओं की गणना में, देशांतर रेखाओं की काउंटिंग में कठिनाई थी, इसलिए सभी देशों ने क्या किया, सर्वसम सर्वसम्मति से किया कि लंदन के निकट, लंदन के निकट ग्रीनविच नामक स्थान पर स्थित ग्रीनविच वेधशाला से गुजरने वाली देशांतर रेखा को हम क्या विच रेखा कहेंगे। ये सब लोगों ने मान लिया। अब आगे हम देखते हैं, अगला क्वेश्चन है एक सौ पचासवां कि क्रोड क्या है। जब हम पृथ्वी का डोमेन देखते हैं, उनके परिमंडल देखते हैं, तो इसमें क्रोड जो है बिल्कुल भीतरी भाग होता है जो कि रेड होता है। तो जो क्रोड क्या है वो पृथ्वी का सबसे भीतरी भाग है। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। हमारी गोल पृथ्वी के केंद्र में क्रोड कहा जाता है। ठीक है, क्रोड के ऊपर क्या होता है, जैसे क्रोड है तो क्रोड के ऊपर वाली जो परत होगी वो मेंटल कहलाएगी। नोट कर लें, मेंटल होगी। और मेंटल के मेंटल के ऊपर यानी बाहर वाली परपति, सॉरी बाहर वाली जो परत को हम क्या कहेंगे, तो कहेंगे भूपर्पटी, जिसको इंग्लिश में कहेंगे क्रस्ट। ये सबसे बाहर वाली है। उसके बाद आता है मेंटल, और केंद्र में क्या कौन सी होती है, वो केंद्र में होती है, जिसको हम कहते हैं क्रोड। ठीक, अगला है भारत का पहरेदार किसे कहा जाता है? हम जानते हैं भारत का पहरेदार कहलाता है हिमालय पर्वत। ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। अब हिमालय जो है देश के उत्तर दिशा में बहुत ऊंचा पहरेदार की तरह खड़ा है और इसे पार करके भारत में आना कठिन है, इसलिए ये भारत का पहरेदार कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है पोपा। पोपा एक ज्वालामुखी है और ये बताना है कि पोपा ज्वालामुखी है कहाँ। पोपा जो ज्वालामुखी है वो जो है कहाँ पर है, म्यांमार में है। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अब ज्वालामुखी होता क्या है कि ज्वालामुखी जिसके मुख से आग निकलती हो, जिसके मुख से ज्वाला निकलती हो, उसको ज्वालामुखी कहते हैं। अब उसमें से निकलेगा क्या, क्या निकलेगा, उसमें से निकलेगा गैस, उसमें से निकलेगी राख, धुआं, कंकड़, पत्थर, मैग्मा। क्योंकि कभी कभी पूछ लेते हैं कि ज्वालामुखी से निकलता क्या आदि।
तो इसमें ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है सक्रिय ज्वालामुखी, जिसको कहते हैं इंग्लिश में एक्टिव वॉल वॉल्केनो, ज्वालामुखी को इंग्लिश में वॉल्केनो। वॉल तीन प्रकार के होते हैं सक्रिय। सक्रिय ज्वालामुखी जैसे इटली का एटना और स्ट्राम्बोली, नोट करिए इटली का एटना और स्ट्राम्बोली जो इटली के हैं जो कि सक्रिय हैं, नोट कर लिया होगा। दूसरे ज्वालामुखी प्रकार के होते हैं डॉर्मेंट, सुप्त। सुप्त जो ज्वालामुखी होते हैं उसमें विस्फोट बहुत कम होता है और कभी कभार होता है, जैसे जापान का फ्यूजियामा, नोट करिए जापान का फ्यूजियामा और इटली का विसुवियस, इटली का विसुवियस, ये जो हैं सुप्त ज्वालामुखी हैं, उनमें कम विस्फोट होता है। जो सक्रिय बताए थे वो इटली का बताए एटना और स्ट्राम्बोली। और जो शांत ज्वालामुखी हैं उनमें कभी विस्फोट हुआ था, कभी ज्वालामुखी हटा होगा, लेकिन अब वहाँ पर वो शांत रहते हैं, इसलिए उनको शांत ज्वालामुखी कहते हैं। उनके जो ज्वालामुखी के मुंह से जो राख और ये कंकड़ पत्थर निकलते हैं, इसको हम क्रेटर कहते हैं। जो शांत ज्वालामुखी होते हैं इनके मुंह पर जो है पानी भर जाता है तो एक झील सी बन जाती है, तो तो हम कहते हैं शांत ज्वालामुखी। अगला क्वेश्चन है एक सौ तिरपनवा, वायुदाब मापी यंत्र क्या है? वायुदाब मापी यंत्र है बैरोमीटर, ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल में सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है, नहीं पाई जाती है, तो वायुमंडल में जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है सत्तर परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है और इक्कीस ऑक्सीजन, ये भी है। अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश में वन पाए जाते हैं सदाबहार वन, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर, ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। एक मिनट, का ऑप्शन वन सदाबहार वन, एक एक मानसूनी वन है राइट, बार बार गलत हो रहा है। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर है मानसूनी वन। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? मानसूनी वन। अगला क्वेश्चन है चिल्का झील किस राज्य में है? चिल्का झील जो है उड़ीसा राज्य में है। अगला क्वेश्चन है कामाख्या मंदिर किस राज्य का महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है? तो कामाख्या जो टेम्पल है वो option one Arunachal Pradesh, option two Assam, option three Tripura, option four Mizoram. तो असम इसका आ, इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा असम। असम में स्थित है क्या मंदिर। बुशमैन किस देश में है?
बुशमैन। बुशमैन क्या है? अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल और आसपास के इलाकों में निवास करते, करने वाली एक बेहद प्राचीन प्रमुख जनजाति है। फिर से सुनिए, बुशमैन कहाँ है? बुशमैन अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल और आसपास के इलाकों में निवास करने वाली एक बेहद प्राचीन, बहुत पुरानी और बहुत मुख्य जनजाति है। ठीक है, तो ये कहाँ पर है? अफ्रीका में। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी इम्पोर्टेंट का कि अमेजन तथा जायरे घाटी के लोग खेती करते हैं, तो कैसी खेती करते हैं? तो वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर एक प्रकार की खेती करते हैं जिसको हम झूम खेती कहते हैं। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अब हम मूव करेंगे एक सौ साठवां क्वेश्चन लेंगे, लास्ट होगा, माइस करता हूँ। अब दिखा क्वेश्चन ये है कि कहवा, कहवा पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो जो कहवा है पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? जानते हैं कहवा पौधे से कॉफ़ी बनाई जाती है। तो तना है, तना तो नहीं है, जड़ है, जड़ भी नहीं है। अब बच्चा फल और फूल, तो फल है तो फल से जो है कहवे पौधे किस भाग से प्राप्त किया जाता है? जो है फल से प्राप्त है। तो ये थे सामाजिक अध्ययन के 35 क्वेश्चंस। आई होप आप इनको नोट कर लिया होगा, आपके लिए ये प्रैक्टिस सेट हेल्पफुल साबित होगा, ऐसी मुझे उम्मीद है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और अब आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं जो आपका पाँच तारीख को जो पेपर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very.